हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का अपने इस YouTube channel Star Study Centre में। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, देखिए जैसा कि मैं हंस रहा हूं उसी तरीके से आप सभी लोग भी टेंशन मत लीजिए, चिंता जरा सा भी मत कीजिए कि सर हमारे एंट्रेंस एग्जाम एकदम आ गए हैं, अब हम क्या करें। तो आपको लास्ट 15 डेज में क्या करना है उसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर दीजिए, जिससे हमारे आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचे। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले सबसे पहला जो बात है तो आपको यही करना है कि आपको जरा सा भी चिंता नहीं करना है, टेंशन जरा सा भी नहीं करना है। और इस टाइम में आपको एक बैलेंस डाइट लेना है, संतुलित आहार लेना है, पाँच से छः घंटा नींद लेना है, उसके बाद में छः घंटे की आपकी पढ़ाई का शेड्यूल होना चाहिए। तो जो लास्ट 15 डेज में आपकी पढ़ाई का शेड्यूल बनता है उसको छः घंटे का फिक्स कीजिए। छः घंटे में आप कम से कम तीन घंटा टाइम बायोलॉजी में दीजिए। ये हम JEE CUP entrance exam diploma in pharmacy के लिए बता रहे हैं। तो इसमें आप तीन घंटा बायोलॉजी के लिए टाइम देंगे और डेढ़ डेढ़ घंटा अपना फिजिक्स और केमिस्ट्री का टाइम देंगे, क्योंकि 25 क्वेश्चंस आपके फिजिक्स से आते हैं और 25 क्वेश्चंस आप सभी लोगों के केमिस्ट्री से पूछे जाते हैं और हाफ यानी कि 50 क्वेश्चंस जो है बायोलॉजी से पूछे जाते हैं। तो इस हिसाब से आपको फोकस करना है बायो पर, देन केमिस्ट्री पर फोकस करना है, देन आपको फिजिक्स पर फोकस करना है। तो लास्ट डे में आपको क्या करना है, कम से कम 100 एमसीक्यू सब बहुविकल्पीय प्रश्नों को सॉल्व करना है, जिसमें से आपको 50 क्वेश्चंस बायोलॉजी का, 50 क्वेश्चंस आपको केमिस्ट्री का और 50 क्वेश्चंस आप सभी को समझ लीजिए फिजिक्स का और केमिस्ट्री का करना है। तो इस तरीके से 50-50 क्वेश्चन यदि समझ लीजिए 150 एमसीक्यू का आप लक्ष्य मान के चल सकते हैं, तो क्या आप एक दिन में 150 प्रश्नों को सॉल्व नहीं कर सकते? क्या आप एक दिन में 6 घंटे पढ़ाई नहीं कर सकते? तो विश्वास कीजिए अगर आपने 150 एमसीक्यू क्वेश्चंस 15 दिनों तक सॉल्व किया 50-50 करके, तो आपका समझ लीजिए 15 दिनों में एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी पक्की है। अब मैं आपको बता रहा हूं कि जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स होते हैं फिजिक्स के, वो तो मैंने आपको बता दिया है, आई बटन में जाकर के ऊपर देख लीजिएगा, कुछ समय बाद आएगा, आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा। अगर आप वहां भी नहीं पाते हैं तो आप क्या करेंगे, आप चैनल पर जाएंगे, वहां प्लेलिस्ट सर्कल सर्च करेंगे या फिर सर्च करेंगे फिजिक्स के important chapters by Star Study Centre, तो आपको मिल जाएगा। अब आज हम आपको बताने वाले हैं केमिस्ट्री के इंपॉर्टेंट चैप्टर्स। तो केमिस्ट्री के इंपॉर्टेंट चैप्टर्स में तो जो सबसे पहला चैप्टर आपका आता है वो किस कौन सा है, केमिकल इक्विलिब्रियम, यानी कि रासायनिक साम्य, ये चैप्टर आपका इंपॉर्टेंट है। दूसरा चैप्टर जो आप सभी का है वो है रेडियो एक्टिविटी, ये चैप्टर्स हमने 2016, 2017, 2018, 19 और 20 के model paper, question paper entrance exams के पेपर से हमने एनालिसिस करके बनाए हुए हैं। तीसरा चैप्टर आप सभी का है जो गैसियस लॉ है, गैसियस नियम है, गैसों पर आधारित है। चौथा चैप्टर आपका पीरियोडिक टेबल है जिसमें S block, P block, D block तथा एफ ब्लॉक ये सभी आते हैं। तो इस तरीके से आप लोग तैयार कर लीजिएगा। ये मेरा पहला फेस कैम वीडियो है, अतः आप सब अगर इसमें कोई गलती हो तो आप सब लोग इसको बताने की कृपा करेंगे, क्योंकि गलती इंसान ही से होती है। तो आपको मैंने बताया केमिकल इक्विलिब्रियम यानी कि रासायनिक साम्य, रेडियो एक्टिविटी बताया, गैसियस लॉ बताया, पीरियोडिक टेबल आप सभी लोग याद करके रखेंगे, तैयार करके सॉलिड स्टेट से क्वेश्चन पूछे गए हैं 2019 और 2020 के पेपर में। उसके बाद केमिकल काइनेटिक्स यानी रासायनिक बलगतिकी पर आता है, अपक्रिया की सक्रियण ऊर्जा और जो है इस तरीके से कितना समय लगता है अपक्रिया पूरा होने में, उस पर पूछा जाता है। अगला जो देखिए वो है आप सभी का सॉल्यूशन यानी कि विलयन चैप्टर है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है विलयन, क्योंकि आप फार्मासिस्ट बनने जा रहे हैं, आप डिप्लोमा इन फार्मेसी करने जा रहे हैं, तो आपको वहां पर दवाओं से संबंधित जो आ, मेडिकल जो है केमिस्ट्री होती है उसको पढ़ना होता है, इसलिए केमिकल इसलिए केमिकल्स की जानकारी और इसको सॉल्यूशन की जानकारी आपको होना आवश्यक है, इसलिए पेपर में पूछते हैं। अगला जो आता है आपका एल्केन, एल्कीन और एल्काइंस के ऊपर क्वेश्चंस आते हैं। Aldehyde, ketones and carboxylic acid के ऊपर क्वेश्चन आता है। कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री यानी कि उपसहसंयोजन रसायन है जो, उसके बाद में ऊष्मागतिकी है जो कि फिजिक्स में भी आपका आता है। देन देखिएगा तत्वों के निष्कर्षण सिद्धांत, इन सबसे क्वेश्चंस बनते हैं। उसके बाद देखेंगे आप तो पॉलीमर आता है, बहुलक और general science in daily life यानी कि सामान्य रसायन रोज के दिनों में, ठीक है, सामान्य लाइफ में, डेली लाइफ में कैसे सामान्य आता है, जैसे कि दवाएं हो गई, ठीक है, उसके हिसाब से केमिकल जैसे फिनाल होता है, अल्कोहल होता है, ईथर होता है, इस तरीके के आते हैं। उसके बाद अगला देखिएगा जो है उसमें केमिकल बॉन्डिंग है, रासायनिक आबंध है। अगला देखिएगा जो वो है आप सभी का सरफेस केमिस्ट्री, पृष्ठ रसायन आता है, सिरप वगैरह की जो मैन्युफैक्चरिंग होती है उसमें पृष्ठ रसायन का योगदान होता है, तो इसलिए आपसे पृष्ठ रसायन पर पूछा जाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए एरोमेटिक एंड एलिफेटिक यौगिक के ऊपर क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, चक्रीय अचक्रीय, redox reactions and electrode potential, अगर आपने नहीं देखा है तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया जाएगा प्लेलिस्ट का, आप वहां से देख सकते हैं। उसके बाद देखेंगे तो आपका आयोनिक इक्विलिब्रियम यानी कि आयनिक साम्य। तो इस हिसाब से आपके 19 चैप्टर होते हैं इंपॉर्टेंट केमिस्ट्री के, जो कि मैं यहाँ पर के लिख करके लाया हूँ, आप देख सकते हैं। ये 19 चैप्टर अगर आपने पढ़ दिया, फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। केमिकल इक्विलिब्रियम रासायनिक साम्य है, रेडियो एक्टिविटी है, गैसियस लॉ है, आवर्त सारणी है, सॉलिड स्टेट है, केमिकल काइनेटिक्स है, सॉल्यूशन है, उसके बाद में इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री है, विद्युत रसायन, alkane, alkene and alkynes, aldehyde, ketones and carboxylic acid, coordination chemistry है, हीट है या थर्मोडायनेमिक्स कहिए, तत्वों के निष्कर्षण के सिद्धांत हैं, ठीक है, पॉलीमर और general science in daily life, ठीक है, रसायन दैनिक जीवन में। उसके बाद में केमिकल बॉन्डिंग है, surface chemistry, aromatic and aliphatic यौगिक आपका आता है, redox reactions and electrode potential आता है, आयोनिक इक्विलिब्रियम, आयनिक साम आता है, ठीक है। तो ये तो था आपका केमिस्ट्री का। तो इसमें आप ध्यान रखिएगा कि अगर आप इतने चैप्टर्स तैयार कर लेते हैं तो ये गारंटी मानिए कि आपका कहीं से इससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। तो चलिए, कई सारे लोगों ने ये हमसे कमेंट करके कहा था कि सर बायोलॉजी का भी बताइए। देखिए भाई, ये हमने पहले ही कहा कि हमारा आज पहला फेस कैम है, अतः इस पर कोई लोग नहीं जाएंगे। हम तैयारी कराने की आपकी पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आपका जो है ऊपर वाले की कृपा जो है समझ लीजिए, दुआ कीजिए कि बारिश ना हो, नेटवर्क सही से चले, आपकी क्लासेस होंगी। उसके बाद देखिए वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। हम आपको बायो के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, important chapters बता रहे हैं। इसमें आपका सत्रह है, सत्रह अध्याय है। सत्रह अध्याय को अगर आप पढ़ लेते हैं, ठीक है, और पंद्रह दिनों में अगर आप डेढ़ सौ एमसीक्यू करते हैं तो ये तो मैंने पहले ही बताया, और आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी सॉल्व कराए जाएंगे। हम अपने टेलीग्राम चैनल पर जल्द ही प्रोवाइड करने वाले हैं, इधर एक दो दिन में, ठीक है, प्रोवाइड कर ही दिए हैं, बस नेटवर्क की वजह से पेंडिंग में है, जा नहीं रहा है। तो जिन लोगों को चाहिए वो लोग टेलीग्राम चैनल को क्या कर लेंगे, क्या कर लेंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से जा करके उसको ज्वाइन कर लेंगे। कई सारे लोग कह रहे हैं कि सर ज्वाइन नहीं हो रहा है, तो ऐसा में आप क्या करिएगा कि आप दो तीन बार जब ट्राई करेंगे, लोडिंग लोडिंग लिखेगा, उसके बाद आपका हो जाएगा। चलिए अब देखते हैं बायोलॉजी में। तो जो बायोलॉजी का सबसे पहला चैप्टर होता है वो आपका आता है कोशिका। कोशिका यानी कि समझ लीजिए सेल है, तो कोशिका में क्वेश्चन आपका कोशिका से आता है, कोशिकांगों से आता है, सेल डिवीजन से आता है, कोशिका द्वारा ऊर्जा प्रवाह से आता है क्वेश्चन। अब उसके बाद में आपका दूसरा चैप्टर है plant kingdom and animal kingdom, जंतु जगत तथा पादप जगत। तीसरा चैप्टर जो आपका आता है इकोसिस्टम। उसके बाद हेल्थ एंड डिजीज, स्वास्थ्य एवं रोग से पूछे जाते हैं, ब्लड एंड टिश्यू से पूछा जाता है, डीएनए एंड जेनेटिक्स पर आधारित पूछा जाता है, वंशागति पर, ब्लड एंड टिश्यू हमने आपको बताया। विकास और जैव विविधता पर क्वेश्चन बहुत आते हैं, ये हमने क्वेश्चन चैप्टर्स नेम 2017, 2016, 2019 और 2020 के पेपर से निकाला हुआ है। अगला देखिएगा प्लांट एंड ह्यूमन रिप्रोडक्शन, यानी पौधों में जनन और जंतुओं में जनन, ये काफी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद सेल डिवीजन हमने आपको बताया था कि माइटोसिस क्या है, मियोसिस क्या है, जीवन स्ट्रक जी वन फेज क्या है, जी टू फेज क्या है, ये सभी लोग इस पर क्वेश्चन तैयार कर लीजिएगा। स्केलेटन सिस्टम है यानी कंकाल तंत्र, ये जो हम खड़े हैं, ये जो हमारा ढांचा शरीर का बना हुआ है, नाक की हड्डी, गले की हड्डी, हाथ की हड्डी, सर में कितनी सारी हड्डियां हैं, मुंह में कितनी हड्डियां हैं, फिर नीचे सारा पैरों में कितनी सारी हड्डियां हैं, इस पर क्वेश्चन पूछा जाता है। अक्षीय कंकाल, एक्सियल स्केलेटन क्या है, सब इस पर क्वेश्चन पूछा जाता है, आप सभी लोग याद कर लेंगे। फिर मॉलिक्यूलर बेस ऑफ हेरिडिटी है, वंशागति का आणविक आधार है, ये तो मैंने पहले ही बताया। उसके बाद देखिएगा प्लांट मॉर्फोलॉजी एंड फिजियोलॉजी, शारीरिकी और आकारिकी, ध्यान दीजिएगा शारीरिकी और आकारिकी ये दोनों भिन्न चीजें हैं, यानी प्लांट मॉर्फोलॉजी और प्लांट फिजियोलॉजी इस पर पूछा जाता है। साथ ही साथ एनिमल एनाटॉमी या एनिमल फिजियोलॉजी या एनिमल मॉर्फोलॉजी, थोड़ा सा इसे आप जब अगर 100 क्वेश्चन तैयार कर लेते हैं इन सब चैप्टर से 100 100 क्वेश्चंस, तो आपका पक्का आ जाता है। उसके बाद देखेंगे जनरल बायोलॉजी जो आता है, जैसे ये सब की जीव विज्ञान के पिता कौन है, जंतु विज्ञान के पिता कौन कहलाते हैं स्पेशली, या फिर पादप विज्ञान के पिता कौन कहलाते हैं बॉटनी के, ठीक है, ये सब क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और जनरल बायोलॉजी में आपका आता है विटामिन्स, ठीक है, उसके बाद में आपका आता है हार्मोन्स, और उसके बाद में ग्लैंड्स पूछता है, एंडोक्राइन है कि एक्सोक्राइन है, इस तरीके से एंजाइम्स पूछता है। एंजाइम्स के बाद आपका पूछता है बायोमोलिक्यूल्स, जैव अणु पूछता है, जैसे कि सोडियम है, मैग्नीशियम है, ये सब जो शरीर में पाए जाते हैं और भूमि पर पाए जाते हैं, मृदा में पाए जाते हैं, इन सब पर पूछता है। तो इस तरीके से तो ये तो था आप सभी का इंपॉर्टेंट चैप्टर्स। तो अगर आप सभी लोग इन चैप्टर्स को तैयार कर लेते हैं तो ये मान के चलिए पंद्रह दिन में आपको आपसे हो सकता है, ठीक है, हम लोग समझ लीजिए कोशिश करेंगे और होगा। जब हम किसी चीज को करने की ठान ही लेते हैं तो वो बिना हुए तो रह नहीं हुआ, ठीक है, आपका जरूर होगा। बेस्ट ऑफ लक, मिलते हैं अगली क्लास में। जय हिंद।